हेलो दोस्तों, हमारे चैनल vs online tips में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, छत्तीसगढ़ पीटी और पीपीएचटी यानी प्री इंजीनियरिंग टेस्ट और प्री फार्मेसी टेस्ट के लिए ऑनलाइन काउंसलिंग स्टार्ट हो गया है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने मोबाइल से काउंसलिंग कैसे कर सकते हैं। साथ ही फ्रेंड्स, आपका मेरिट लिस्ट कब आएगा, आपको कब तक एडमिशन होना है, सारा डिटेल इस वीडियो में होने वाली है। सो दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखें और ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, छत्तीसगढ़ में पीटी और पीपीएचटी का काउंसलिंग कराने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउजर को ओपन करेंगे। सर्च टैब पर आना है और आकर आपको CGDTE यानी डायरेक्ट ऑफ टेक्निकल एजुकेशन लिख के सर्च कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स, आपके सामने इस प्रकार से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर देखना है C G D T E Raipur dot C G state dot G O V dot in, इस वेबसाइट पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। आपको स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पर आपको एडमिशन का सेक्शन देखने को मिल जाएगा। आपको फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी एडमिशन का नोटिस है यहीं पर आपको देखने को मिल जाएगा। आपको नीचे मोर के बटन पर क्लिक करना है। जैसे मोर के बटन पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पर आपको ऑनलाइन काउंसलिंग 2021-22 ऑनलाइन लिंक लिखा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे फ्रेंड्स क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। आपको नीचे जो लिंक दिया है यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक करना है और ओके के बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने इस प्रकार से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। फ्रेंड्स, आपको इस वेबसाइट के थ्रू बहुत सारे कोर्सेज का ऑनलाइन काउंसलिंग कराने का ऑप्शन दिया जा रहा है। जैसे आपको स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे आएंगे तो फर्स्ट नंबर पर आप देख सकते हैं बी फार्मेसी या डी फार्मेसी। फ्रेंड्स, अगर आपने पीपीएचटी यानी प्री फार्मेसी टेस्ट का एंट्रेंस एग्जाम दिया होगा तो आपको यहाँ पर काउंसलिंग कराना है। काउंसलिंग कराने का जो स्टार्टिंग डेट है वह सात अक्टूबर से शुरू हो गया है, जो बारह अक्टूबर तक चलने वाला है। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट फेज का काउंसलिंग स्टार्ट हो गया, आप यहाँ से काउंसलिंग करा सकते हैं। उसके बाद आप सेकेंड नंबर पर देख सकते हैं, अगर आप बी में लेटरल एंट्री के थ्रू जो है काउंसलिंग कराना चाहते हैं तो फर्स्ट फेज़ का काउंसलिंग कंप्लीट हो गया है, वहीं सेकेंड फेज़ का काउंसलिंग चल रहा है, आप यहाँ से काउंसलिंग करा सकते हैं। जैसे आएंगे फ्रेंड्स यहाँ पर थर्ड नंबर पर, अगर आप बी और बीटेक के लिए काउंसलिंग कराना चाहते हैं, अगर आपने पीईटी यानी प्री इंजीनियरिंग टेस्ट के लिए एंट्रेंस एग्जाम दिया होगा तो आपको यहाँ पर काउंसलिंग कराना होगा। काउंसलिंग का स्टार्टिंग यहाँ पर काउंसलिंग जो है सात अक्टूबर से स्टार्ट हो गया है, जो बारह अक्टूबर तक चलने वाला है। वहीं नीचे आएंगे तो यहाँ पर डिप्लोमा इंजीनियरिंग के लिए जो है लेटरल एंट्री का डेट दिया गया है, जिसका सेकेंड फेज शुरू हो गया है। फ्रेंड्स, नीचे आएंगे तो यहाँ पर अगर एमबीए का जो है काउंसलिंग कराना चाहते हैं तो यहाँ पर आप जो है सेकेंड फेज़ का काउंसलिंग यहाँ पर स्टार्ट हो गया है। वहीं नीचे आएंगे तो अगर एमई और एमटेक का भी सेकेंड फेज़ का काउंसलिंग स्टार्ट हो गया है, जो सात अक्टूबर से नौ अक्टूबर के बीच चलने वाला है। वही फ्रेंड्स यहाँ पर एम फार्मेसी का भी जो है सेकेंड फेज़ का काउंसलिंग स्टार्ट हो गया है, जो सात अक्टूबर से नौ अक्टूबर तक चलने वाला है। फ्रेंड्स, हमें पीपीएचटी और पीटी का काउंसलिंग कराना होगा। अगर आप पीपीएचटी का काउंसलिंग कराना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको बी फार्मेसी और डी फार्मेसी के जो है सेक्शन पर क्लिक करना पड़ेगा।
अगर आप इंजीनियरिंग यानी बी के लिए काउंसलिंग कराना चाहते हैं, अगर आपने पीटी का एग्जाम दिया होगा तो आपको यहाँ पर जो है बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग यानी टेक्नोलॉजी यानी बीई और बी टेक और बी टेक का ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर आपको क्लिक फॉर अप्लाई पर क्लिक करना होगा। जैसे फ्रेंड आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, हमारे सामने इस प्रकार से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। आपको थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ आपको पूरा जो है डिटेल दिया जाएगा। फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर इंस्ट्रक्शन देख सकते हैं। जो है ऑनलाइन काउंसलिंग जो है सात अक्टूबर से सुबह ग्यारह बजे स्टार्ट हुआ था, जो बारह अक्टूबर के शाम के तीन बजे तक चलने वाला है। वहीं दोस्तों आपको डीवीसी सेंटर में जाना होगा और जो है आपको जो वेरिफिकेशन कराना होगा, यानी आपको दस्तावेज सत्यापन कराना होगा। उसके लिए दोस्तों आप जो है सात अक्टूबर से बारह अक्टूबर के बीच जाकर सत्यापन करा सकते हैं। दोस्तों डीवीसी सेंटर कहाँ पर है उसके लिए मैं अलग से वीडियो लेकर आ जाऊँगा, तो वो वहाँ पर आपको चले जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको जो है फर्स्ट मेरिट लिस्ट यानी सीट आवंटन चौदह अक्टूबर को शाम के चार बजे तक हो जाएगा। उसके बाद आपको जो है सोलह से बीस अक्टूबर तक अपने कॉलेज में जाना है, जहां पर आपको सिलेक्शन हुआ होगा और वहां पर आपको एडमिशन ले लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स अगर जो है सीट अवेलेबल रह जाता है तो आपको इकतीस अक्टूबर को जो है रिक्त सीटों की जानकारी मिल जाएगी। ये सारे डिटेल्स दिए गए हैं, चाहे तो इसको आप पढ़ लेंगे। पढ़ने के बाद फ्रेंड्स सबसे पहले यहाँ आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा। रजिस्ट्रेशन कराने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं न्यू रजिस्ट्रेशन लिखा है, यहाँ पर हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स हमारे सामने इस प्रकार से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। आपको थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको टर्म एंड कंडीशन को अच्छे से ध्यान से पढ़ लेना है। पढ़ने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एग्री पर जो है टिक कर देना है और यहाँ पर आपको एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स हमारे सामने इस प्रकार से थोड़ा सा लोडिंग होगा और इस प्रकार से एक नया पेज ओपन हो जाता है। आपको फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे पहले पूछ रहा है क्या अगर आप कौन से डोमिसाइल स्टेट से हैं, यानी अगर आप छत्तीसगढ़ से बाहर से हैं तो अगर अदर स्टेट पर क्लिक करना है, आप छत्तीसगढ़ से हैं तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सिलेक्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे फ्रेंड्स क्लिक करेंगे हमारे सामने इस प्रकार से हमारा जो है एप्लीकेशन ओपन हो जाता है। फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे पहले हमें एग्जाम नेम पूछ रहा है, यहाँ पर हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमें पीटी अगर एग्जाम दिए हैं तो यहाँ पर हमें क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो पासिंग ईयर ऑटोमेटिक आ जाएगा। नीचे आएंगे तो एंटर पीटी। फ्रेंड्स यहाँ पर आपको अपना पीटी 2021 एग्जाम को रोल नंबर डालना होगा। रोल नंबर डालने के बाद फ्रेंड्स नीचे आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है और नीचे आपको मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड दोस्तों आठ लेटर से अधिक होना चाहिए। इस प्रकार से आपको पासवर्ड क्रिएट करना होगा। उसके बाद आपको नीचे आएंगे और सेव के बटन पर क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर सारा डिटेल अच्छे से भर लिया है। नीचे आऊँगा और यहाँ पर सेव के बटन पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे क्लिक करूँगा हमारा रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाता है। उसके बाद हमारे सामने इस प्रकार से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर देखने को मिल जाएगा। आप देख सकते हैं इस प्रकार से आपको रजिस्ट्रेशन नंबर को कॉपी कर लेना होगा। कॉपी करने के बाद फ्रेंड्स नीचे आपको क्लिक here to login लिखा है, यहाँ पर हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने इस प्रकार से हमारा मैसेज आ जाएगा जिसमें हमारा जो है पासवर्ड आ गया है।
उसके बाद हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो जाता है। आप देख सकते हैं इस प्रकार से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। आपको थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको लॉगिन करना है। यहाँ आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और जो पासवर्ड मैसेज में आया है उसको यहाँ पर आपको डाल देना है। नीचे दोस्तों आपको जो कैप्चर दिख रहा है उसको यहाँ पर आपको सबमिट कर देना है। फ्रेंड्स अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो यहाँ पर नीचे आप फॉरगेट पासवर्ड भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको लॉगिन के बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन के बटन पर क्लिक करेंगे हमारे सामने इस प्रकार से हमारा एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाता है। फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अपना पर्सनल डिटेल पहले से ही फिल हुआ दिखेगा, क्योंकि दोस्तों हम जब रोल नंबर डाले थे वहाँ से हमारा जो है पर्सनल डिटेल यहाँ से सिंक कर लिया गया है। नीचे आएंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर हम अपना कैटेगरी सिलेक्ट कर देंगे, S C S T O B C जो भी हैं। तो चलिए यहाँ पर ओ बी सी सिलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद नीचे आएंगे, आपको यहाँ क्लास पूछेगा। फ्रेंड्स अगर आप फ्रीडम फाइटर, सैनिक या डी ए हैं तो आप सेलेक्ट कर देंगे, नहीं तो आपको एन ए पर सिलेक्ट करना होगा। नीचे आपको अपना mother's name, friends mother's name डालने के बाद नीचे आपका फादर्स नेम ऑटोमेटिक आ जाएगा और आपके यहाँ पर मोबाइल नंबर ऑटोमेटिक देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पर अपना ईमेल आईडी नंबर डाल देना है। तो चलिए मैं फटाफट अपना ईमेल आईडी डाल देता हूँ। ईमेल आईडी डालने के बाद नीचे यहाँ पर आपको अदर डिटेल्स डालना पड़ेगा। सबसे पहले आपको रिलीजन सेलेक्ट करना है। यहाँ आपको हिंदू, मुस्लिम, सिख जो भी है यहाँ पर सिलेक्ट कर देंगे। तो चलिए मैं हिंदू पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको रीजन पूछ रहा है, यहाँ पर सिलेक्ट करना है। अगर आप रूरल या अर्बन है यानी आप शहरी और ग्रामीण हैं तो यहाँ पर चलिए मैं रूरल पर सिलेक्ट कर दूंगा। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपका जो है स्टेट ऑटोमेटिक सिलेक्टेड देखने को मिल जाएगा। फ्रेंड्स आपको यहाँ पर नीचे आपका गार्जियन का मोबाइल नंबर डालना होगा। तो चलिए मैं अपना गार्जियन का मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। गार्जियन का मोबाइल नंबर डालने के बाद नीचे आपको अपना पूरा एड्रेस डालना पड़ेगा। एड्रेस में आपको पूरा डिटेल देना है। सबसे पहले यहाँ पर एड्रेस, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और यहाँ पर पिन कोड। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर पूरा एड्रेस फटाफट भर लेता हूँ। फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर सारा डिटेल फिल कर लिया है। फिल करने के बाद नीचे आपको सेव एंड नेक्स्ट का बटन दिख रहा होगा, यहाँ पर हमें क्लिक करना है और ओके के बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स हमारे सामने इस प्रकार से एक नया पेज ओपन हो जाता है। यहाँ हमें अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल्स डालना होगा जो स्टेप टू है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं नीचे पीटी एग्जाम डिटेल्स लिखा है। साथ ही यहाँ पर आप जो है पीटी का एग्जाम दिए थे उसका यहाँ पर पूरा डिटेल देखने को मिल जाएगा। आपको अपना रोल रोल नंबर देखने को मिल रहा है। नीचे आपको जो है फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स में कितना नंबर मिला है वह देखने को मिल रहा है। आपको नीचे आपका रैंक देखने को मिल जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ अपना ट्वेल्थ का डिटेल डालना है। यहाँ पर आप ट्वेल्थ पर सेलेक्ट कर देंगे। सिलेक्ट करने के बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर अपना बोर्ड डालना होगा। बोर्ड यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। दोस्तों अगर ओपन से किए तो ओपन से डाल देंगे, नहीं तो अगर सीबीएसई से किए तो आप छत्तीसगढ़ जो है माध्यमिक शिक्षा मंडल डाल देना है। नीचे फ्रेंड्स आपको अपना रोल नंबर देना है, जो आपका ट्वेल्थ में मार्कशीट में रोल नंबर है उसी को डाल देना है। नीचे आपको पासिंग ईयर डालना है कि आप ट्वेल्थ किस ईयर में पास हुए थे। तो चलिए फ्रेंड्स ईयर डालने के बाद नीचे आपको अपना जो है स्कूल का नाम डालना है कि आप कौन से स्कूल से जो है ट्वेल्थ किए थे। तो चलिए यहाँ पर जो है ट्वेल्थ का स्कूल का नाम डाल देते हैं। जैसे आप स्कूल का नाम डालेंगे नीचे आपको अपना जो है ट्वेल्थ का नंबर पूछा है, यानी आपका टोटल नंबर कितना है, साथ ही आपको कितने में यानी आपका ऑब्टेन मार्क और जो है टोटल मार्क यहाँ पर डाल लेना है, नीचे आपको परसेंटेज ऑटोमेटिक शो हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको जो है नीचे ऑप्शन आना आएगा, बहुत सारा ऑप्शन आ रहा है। जो आप ट्वेल्थ में कौन कौन सब्जेक्ट लेके पढ़े हैं सारे सब्जेक्ट पर आपको टिक लगा देना है। सो फ्रेंड्स अगर आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स लेकर पढ़े हैं तो इन तीनों पर आपको जी इस प्रकार से टिक मार्क लगा देना है और नीचे आपको देखना है आपको यहाँ पर फुल मार्क्स देना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स दोस्तों यहाँ पर आपको फिजिक्स कितने नंबर का था यह लिखना है, साथ ही दोस्तों आपको कितना नंबर मिला है तो ऑब्टेन मार्क में आपको जो भी नंबर मिला है यहाँ पर डाल देंगे। डालने के बाद इसी प्रकार से बारी बारी मैथ्स और केमिस्ट्री का डाल देना है और बगल में आपको जो है परसेंटेज यहाँ पर परसेंट ऑटोमेटिक देखने को मिल जाएगा।
और दोस्तों ऑटोमेटिक
आपको यहाँ पर नीचे आना है और सेव एंड नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स हमारे सामने इस प्रकार से जो सेकंड स्टेप पूरा हो गया। अब हमें थर्ड स्टेप पर आ जाना है। थर्ड स्टेप पर हमें इस प्रकार से अपना फोटो और सिग्नेचर को अपलोड करना होगा। फोटो की साइज होगी वह जो है दोस्तों सौ के बीच से कम होनी चाहिए, वहीं सिग्नेचर की साइज होगी वह फ्रेंड्स आपका पचास के बीच से कम होना चाहिए। तो इस प्रकार से आपको फोटो और सिग्नेचर बना लेना है। दोस्तों फोटो और सिग्नेचर कैसे बनाते हैं, साइज को कैसे कम करते हैं, इस बारे में हमने पहले वीडियो बना कर रखी है। उस वीडियो की लिंक मैं आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगा, आपको वहां से उस वीडियो को देख लेना है और फोटो सिग्नेचर को के साइज को कम कर लेना है। फ्रेंड्स आपको फोटो सिग्नेचर को बना लेने के बाद यहाँ पर चूज फाइल पर क्लिक करना है और अपने गैलरी से जो फोटो सिग्नेचर को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ अपलोड के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आपको फोटो सिग्नेचर अपलोड हो जाएगा, आपको नीचे सेव एंड नेक्स्ट का बटन दिखेगा, यहाँ आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे दोस्तों आपको यहाँ फोर्थ स्टेप यानी आपको पेमेंट मेथड पर आ जाएगा। सबसे पहले यहाँ आपको अपना पेमेंट देखने को मिल जाएगा कि आपको कितना पे करना है। साथ ही नीचे आपको कैप्चर दिख रहा है, उस कैप्चर को भर लेना है और नीचे मेक पेमेंट के बटन पर आपको क्लिक कर देना है।
दोस्तों आप
आपको जो है पेमेंट गेटवे ओपन हो जाएगा, आपको वहाँ अपना कार्ड का डिटेल डालना है, ओटीपी डालना है और आपको पेमेंट कर देना है। पेमेंट करने के बाद हमारे सामने इस प्रकार से पेमेंट सक्सेसफुल का मैसेज आ जाएगा। फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार से एक पेज ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर अपना ट्रांजैक्शन आईडी और यहाँ पर आपको पेमेंट देखने को मिल जाएगा। फ्रेंड्स आपको यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको गो टू एप्लीकेशन पर क्लिक करना है।
जैसे फ्रेंड हम नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे हमारे सामने इस प्रकार से एक नया पेज ओपन हो जाता है। फ्रेंड्स यहाँ आपको अपना प्रेफरेंस देना होगा, यानी सबसे पहले आप प्रेफरेंस वन में देख सकते हैं ब्रांच। सबसे पहले यहाँ आपको ब्रांच सिलेक्ट करना पड़ेगा कि electrical, mechanical, civil, electronics, computer science, जो भी ब्रांच आप सिलेक्ट करना चाहते हैं, जो भी ब्रांच से आप जो है बी करना चाहते हैं वहाँ आपको सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको कॉलेज पे आना है कि आप कौन से कॉलेज में जो है एडमिशन लेना चाहते हैं, यानी फर्स्ट प्रेफरेंस देना चाहते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज सेलेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज में आप सिलेक्शन हो जाते हैं तो आपको काफ़ी कम फीस पेड करना पड़ेगा और दोस्तों वहाँ पर जो है स्टडी भी काफ़ी अच्छी होती है। सो आपको फर्स्ट में इंजीनियरिंग कॉलेज सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कॉलेज टाइप पे आपको गवर्नमेंट या प्राइवेट जो भी है यहाँ पर लिखा जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स इसी प्रकार से बारी बारी आपको सारे जो है कॉलेजेस और ब्रांच सेलेक्ट कर लेने हैं। अगर दोस्तों और कॉलेज और ब्रांच सेलेक्ट करना चाहते हैं तो ऐड न्यू रो पर आपको क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ से और जो है आपका ब्रांच और कॉलेज का लिस्ट आ जाएगा, आपको उस उन्हें भी बारी बारी सिलेक्ट कर लेना है।
उसके बाद फ्रेंड्स आपका कॉलेज सेलेक्ट हो जाने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देना होगा। जैसे फ्रेंड्स आप सेव एंड नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे, आप इस प्रकार से देख सकते हैं आपका जो है डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। आप यहाँ दोस्तों अगर कोई फॉर्म में गलती होगा तो फिलअप मॉडिफाइड चॉइस पर क्लिक करेंगे और वहाँ से अपने जो है चॉइस को भी एडिट कर सकते हैं। उसी प्रकार से दोस्तों यहाँ आपको पेमेंट डिटेल देखने को मिल जाएगा। अगर दोस्तों सारा प्रोसेस कंटिन्यू हो गया यानी सब सही सही भरा गया है तो आपको प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करना पड़ेगा और वहाँ से आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म को प्रिंट करा सकते हैं। फ्रेंड्स आपको CGPET में कैसे काउंसलिंग कराना है, इस प्रकार से आप काउंसलिंग करा सकते हैं। इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। इसी प्रकार से दोस्तों आप PPHT यानी प्री फार्मेसी टेस्ट का भी काउंसलिंग करा सकते हैं। उसमें भी इसी प्रकार से बहुत सारे ऑप्शन दिए जाएंगे, उसको आपको बारी बारी फिल करना होगा और लास्ट में आपको जो है प्रिंट आउट ले लेना होगा। I hope दोस्तों आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरा इन्फॉर्मेशन समझ में आ गया होगा कि आपको काउंसलिंग कैसे कराना है। दोस्तों ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल से आपको जुड़े रहना होगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना होगा। सो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।